स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Exam ki बात पर। आज है 6 फरवरी 2021 और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ 6 फरवरी 2021 से जुड़े करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही इन क्वेश्चन से जुड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट। साथ ही आज की वीडियो के अंत में आप सभी के लिए एक छोटा सा टेस्ट होगा जिसमें कुल दो प्रश्न होंगे। आप सभी को इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में देने हैं। दोनों क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप सभी इन दोनों क्वेश्चन के आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। साथ ही आज की वीडियो में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आए उनको आपको याद भी करना है और नोट भी कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला और एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद, जिसे कहा जाता है C S I R, C S I R ये भारत में एक वैज्ञानिक तथा औद्योगिक अनुसंधान परिषद है। हाल ही में इसके द्वारा किस नाम से कोविड किट को विकसित किया गया है? तो आपको याद रखना है सी एस I R के द्वारा एक कोविड किट को विकसित किया गया है जिसका नाम रखा गया है रे। इसका नाम रे रखा गया है, जो कि भारतीय एक फिल्म निर्माता हुए हैं, एक प्रसिद्ध फिल्म निर्माता थे जिनका नाम था सत्यजीत रे। इन्हीं के नाम पर सी एस I R के द्वारा कोविड किट को विकसित किया गया है जिसका नाम है रे। आपको याद रखना है। साथ ही हमने पिछले वर्ष एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पढ़ा था कि भारत में एक पहला कोविड किट विकसित किया गया था जिसका नाम था फेलुदा, और हाल ही में सी एस I R ने रे नाम का एक नया कोविड किट विकसित किया है। आपको इन दोनों का नाम याद रखना है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, हाल ही में किस संगठन ने 145 गरीब देशों को कोविड नाइन्टीन टीके को मुहैया कराने का अभियान शुरू करने की घोषणा की है? तो विश्व में 145 गरीब देशों को कोविड नाइन्टीन टीका मुहैया कराने की घोषणा की है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने, यानी कि डब्ल्यू एच ओ के द्वारा घोषणा की गई है कि उसके द्वारा 145 गरीब देशों को कोविड नाइन्टीन टीके को मुहैया कराने का अभियान शुरू किया जाएगा। वहीं अगर बात करें डब्ल्यू एच ओ यानी कि विश्व स्वास्थ्य संगठन की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया, तो आपको याद रखना है डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी 1948 में 7 अप्रैल को। साथ ही आप याद रखिएगा कि इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इसका मुख्यालय है स्विट्जरलैंड के जेनेवा में। ये भी इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर तीन है प्रोफेसर द्विजेंद्र नारायण झा। इनका नाम आपको याद रखना है, प्रोफेसर द्विजेंद्र नारायण झा। इनका हाल ही में इक्यासी वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। ये शिक्षा में किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो ये भारत के एक प्रसिद्ध इतिहासकार थे। द्विजेंद्र नारायण झा भारत के एक प्रसिद्ध इतिहासकार हुए थे और इन्हीं का हाल ही में निधन हो गया है इक्यासी वर्ष की उम्र में। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है और आपको याद रखना है कि इतिहासकार थे द्विजेंद्र नारायण झा जिनका हाल ही में निधन हुआ है। वही अगर बात करें एक इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो आज के दिन से जुड़ा एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि हाल ही में जी एस बेदी, जी एस बेदी वायुसेना मुख्यालय में महानिदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि हाल ही में वायुसेना मुख्यालय में महानिदेशक के पद पर कौन नियुक्त हुए हैं, तो इनका नाम आपको याद रखना है जी एस बेदी नियुक्त हुए हैं।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर चार है, भारतीय ड्राइवर भारतीय ड्राइवर है जेहान दारूवाला। भारतीय फॉर्मूला रेस के ड्राइवर हैं जेहान दारूवाला। इन्होंने गुरुवार को कहां पर आयोजित फार्मूला थ्री एशियाई चैंपियनशिप में मुंबई फाल्कन्स के लिए जीत दर्ज की है। तो पहला आपको याद रखना है कि भारत का जो मुंबई फाल्कन्स एक टीम है जो कि फार्मूला रेस से जुड़ी हुई है, इसके ड्राइवर है जिनका नाम है जेहान दारूवाला और इन्होंने हाल ही में अबू धाबी में फार्मूला थ्री एशियाई चैंपियनशिप में मुंबई फाल्कन्स के लिए जीत दर्ज की है, यानी कि इन्होंने वहाँ पर जीत दर्ज की है। आपको याद रखना है, एक तो उनका नाम याद रखना है जेहान दारूवाला, जिन्होंने ये जीत दर्ज की है और कहाँ पर की है तो अबू धाबी में अभी आयोजित हुई थी फार्मूला थ्री एशियाई चैंपियनशिप, जिसमें इन्होंने मुंबई फाल्कन्स के लिए जीत दर्ज की है। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपको याद रखना है। वही अगर बात करें एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट की तो वो कुछ इस प्रकार है कि इंग्लैंड की क्रिकेट टीम के कप्तान जो रूट, इंग्लैंड की क्रिकेट टीम के कप्तान हैं जो रूट, इन्होंने अपने पहले 100 टेस्ट मैचों में सर्वाधिक अड़सठ बार अर्धशतक बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। ये पहले ऐसे बने हैं जिन्होंने कि टेस्ट में अपने पहले 100 मैचों में, पहले 100 टेस्ट मैचों में सर्वाधिक अर्धशतक लगाए हैं, जिनकी संख्या है 68। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है और आपको याद रखना है। इनके बाद नाम आता है ब्रायन लारा और सचिन तेंदुलकर तेंदुलकर का। सचिन तेंदुलकर ने अपने पहले 100 टेस्ट मैचों में बासठ अर्धशतक लगाए थे, आपको याद रखना है। और ये अभी सबसे पहले स्थान पर आ गए हैं जिन्होंने कि अड़सठ अर्धशतक बनाए हैं। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच है, केंद्र सरकार द्वारा किस शहर में स्थित सूर सरोवर पक्षी विहार को इको सेंसिटिव जोन बनाने का प्लान बनाया गया है? एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखना है कि सूर सरोवर पक्षी विहार जो कि उत्तर प्रदेश के आगरा में है, उत्तर प्रदेश के आगरा शहर में है सूर सरोवर पक्षी विहार, जो कि पक्षियों के लिए जाना जाता है। यहाँ पर लगभग सौ से अधिक प्रकार की प्रकार की प्रजातियों के पक्षी पाए जाते हैं और इसी को हाल ही में इको सेंसिटिव जोन बनाने का प्लान बनाया गया है केंद्र सरकार के द्वारा। एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको याद रखना है, क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि हाल ही में सूर सरोवर पक्षी विहार को इको सेंसिटिव जोन बनाने का प्लान बनाया गया है, ये किस शहर में स्थित है? तो ये आगरा में स्थित है। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर छः है, किस राज्य सरकार ने किसानों द्वारा लिए गए 121 अरब रुपए के कर्ज को माफ़ कर दिया है? तो सहकारी बैंकों से जो किसानों ने 121 अरब रुपए का कर्ज लिया था, हाल ही में इसे तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा माफ़ कर दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको याद रखने कि हाल ही में सरकार ने, किस राज्य की सरकार ने, तो तमिलनाडु राज्य की सरकार ने 121 अरब रुपए के कर्ज को माफ़ किया है किसानों के। इंपॉर्टेंट है और आपको याद रखना है। अब बात है तमिलनाडु राज्य की, तो इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको याद रखने। सबसे पहला तो तमिलनाडु राज्य की राजधानी है चेन्नई। वर्तमान में इसके मुख्यमंत्री हैं के पलानीस्वामी और इसके वर्तमान में राज्यपाल है बनवारी लाल पुरोहित। ये तो हुआ कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको हमेशा याद रखने हैं। साथ ही अगर बात करें तमिलनाडु राज्य से जुड़े करंट अफेयर के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट की, तो वो कुछ इस प्रकार है कि हाल ही में तमिलनाडु राज्य में थीपुसुम त्यौहार मनाया गया है। साथ ही आपको याद रखना कि जे एस बनर्जी हाल ही में तमिलनाडु राज्य की राजधानी चेन्नई, जहां पर है मद्रास हाई कोर्ट, इसके मुख्य न्यायाधीश बने हैं। साथ ही हाल ही में तमिलनाडु राज्य सरकार द्वारा छात्रों को मुफ्त में टू जी बी डेटा देने की घोषणा की गई थी। तो ये तीन इंपॉर्टेंट फैक्ट भी आपको करंट अफेयर से जुड़े याद रखने हैं तमिलनाडु राज्य के।
आज का हमारा क्वेश्चन नंबर सात और एक अंतिम क्वेश्चन है कि डफ एंड फेल्प्स की ओर से जारी ताज़ा रैंकिंग में किसको भारत के सबसे बड़े सेलिब्रिटी की लिस्ट में पहला स्थान प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है कि हाल ही में डफ एंड फेल्प्स की ओर से एक रैंकिंग लिस्ट जारी की गई है, जिसमें भारत के सबसे वैल्यूएबल सेलिब्रिटी की लिस्ट में पहला स्थान प्राप्त हुआ है विराट कोहली को। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आपको याद रखना है। तो ये थे आज के दिन से जुड़े सात इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आपको याद रखने हैं। अब हम चलते हैं हमारे कल के टेस्ट पर। अगर बात करें कल के टेस्ट की, तो कल के टेस्ट का हमारा पहला प्रश्न था असत्य विकल्प को चुने। इसमें आपको बताना था कि निम्न में से कौन सा विकल्प असत्य है। आपके पास ऑप्शन कुछ इस प्रकार थे। ऑप्शन नंबर ए था कि श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी क्या लॉर्ड कॉर्नवॉलिस के समय हुई थी, अमृतसर की संधि लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय हुई, लाहौर की संधि क्या लॉर्ड डलहौजी के समय हुई थी, या फिर संगोली की संधि लॉर्ड हेस्टिंग के समय हुई। तो यहाँ पर आपको याद रखना था कि श्रीरंगपट्टनम की संधि, सबसे पहले अगर हम बात करें कि किस वर्ष कौन सी संधि हुई, तो श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी सत्रह सौ बानवे में, 1792 में। अमृतसर की संधि हुई थी 1809 में। ये क्वेश्चन हाल ही में SSC CHSL में पूछा गया था। लाहौर की संधि, ये भी क्वेश्चन हाल ही में जो मार्च में एग्जाम हुए थे उसमें ये क्वेश्चन पूछे गए थे। ये दोनों क्वेश्चन पूछे गए थे। 1846 में हुई थी। लॉर्ड हेस्टिंग के समय हुई थी संगोली की संधि, ये हुई थी 1815 में। ठीक है दोस्तों, तो ये थे इनके वर्ष जो आपको याद रखने थे। श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे, अमृतसर की संधि 1809, लाहौर की संधि 1846 और संगोली की संधि 1815 में हुई थी। अब हम बात करते हैं क्या श्रीरंगपट्टनम की संधि लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय सत्रह सौ बानवे में हुई? बिल्कुल सही था। इसके बारे में मैं अगर आपको बताऊं तो लॉर्ड कॉर्नवालिस और उस समय मैसूर के शासक हुआ करते थे टीपू सुल्तान, इन दोनों के मध्य श्रीरंगपट्टनम की संधि हुई थी और ये तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के पश्चात हुई थी। श्रीरंगपट्टनम की संधि टीपू सुल्तान और लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय हुई थी, यानी कि इनके मध्य हुई थी श्रीरंगपट्टनम की संधि सत्रह सौ बानवे में और ये तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के बाद हुई थी। अगला था अमृतसर की संधि, ये भी बिल्कुल सही ऑप्शन था। अमृतसर की संधि लॉर्ड मिंटो प्रथम के समय ही 1809 में हुई थी। ये क्वेश्चन पूछा गया और आपको याद रखना है। साथ ही इससे जुड़ा एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया था कि अमृतसर की संधि पर अंग्रेजों की ओर से किन्होंने हस्ताक्षर किए थे, तो इसके बारे में मैंने आपको बताया था 1809 में चार्ल्स मेटकॉफ। चार्ल्स मेटकॉफ उस समय पंजाब में जो अंग्रेजी जो थे अफसर थे, तो चार्ल्स मेटकॉफ और उस समय महाराजा रणजीत सिंह के मध्य हुई थी अमृतसर की संधि 1809 में। तो ये ऑप्शन भी बिल्कुल सही था। अगला ऑप्शन था लाहौर की संधि और यही ऑप्शन हमारा गलत था। लाहौर की संधि हुई तो थी 1846 में, लेकिन उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी नहीं था, बल्कि उस समय जो भारत का गवर्नर जनरल था वो था Lord Hardinge first. Lord Hardinge first जो उस समय क्या था? वहाँ का गवर्नर जनरल था भारत का। लाहौर की संधि हुई थी महाराजा दिलीप सिंह, महाराजा दिलीप सिंह और लॉर्ड हार्डिंग प्रथम के समय। ठीक है दोस्तों, एक होता है लॉर्ड प्रथम, सेकंड भी था जो कि 1910 में था। ठीक है दोस्तों, तो लॉर्ड हार्डिंग पहले के समय हुई थी लाहौर की संधि 1846 में, तो ये हमारा ऑप्शन यहाँ पर गलत था। अगला था हमारा संगोली की संधि लॉर्ड हेस्टिंग के समय, बिल्कुल सही था, 1815 में लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय हुई थी। इनका नाम आपको याद रखना लॉर्ड हेस्टिंग्स। संगोली की संधि 1800 जो हुई थी 15 में, माफ कीजिएगा 1815 में। ठीक है दोस्तों, 1815 में हुई थी संगोली की संधि। संगोली की संधि से आपको समझना है कि उस समय पहला आंग्ल नेपाल युद्ध हुआ था। आंग्ल और नेपाल, नेपाल और अंग्रेजों के मध्य एक युद्ध हुआ था, आंग्ल नेपाल युद्ध, जिसमें कि गोरखाओं की पराजय हुई थी। गोरखा ये नेपाल से संबंधित है, तो गोरखाओं की पराजय हुई और उन्हें संधि करनी पड़ी थी संगोली की संधि, जो कि लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय ही हुई थी। ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारा जो गलत ऑप्शन था वो था ऑप्शन सी, ऑप्शन सी हमारा गलत था। तो यहाँ से आपके इतने सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट क्लियर होते हैं। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था और आप सभी ने इसका सही आंसर दिया था। टेस्ट का क्वेश्चन नंबर दो था, by many a happy accident किनके द्वारा लिखी गई पुस्तक है? तो हाल ही में हामिद अंसारी, जो भारत के उपराष्ट्रपति रहे हैं हामिद अंसारी, इनके द्वारा लिखी गई पुस्तक प्रकाशित हुई है जिसका नाम है by many a happy accident. Important और आपको याद रखना है, क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में पूछा जा सकता है। हामिद अंसारी जो कि दो कार्यकाल रखने वाले भारत के दूसरे उपराष्ट्रपति बने थे। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन पहले उपराष्ट्रपति थे जिन्होंने दो कार्यकाल रखे थे और उसके पश्चात हामिद अंसारी दो कार्यकाल रखने वाले उपराष्ट्रपति थे, आपको याद रखना है। तो ये थे कल के टेस्ट के दोनों क्वेश्चन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के लिए उपयोगी हैं। बात करें आज के टेस्ट की, तो आज के हमारे टेस्ट का पहला क्वेश्चन है असत्य विकल्प को चुने। ये जो क्वेश्चन है ये करंट अफेयर से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर आपके चार क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। हमारे पास ऑप्शन कुछ इस प्रकार है, देश का पहला चमड़ा पार्क क्या उत्तर प्रदेश में है, देश का पहला टायर पार्क क्या पश्चिम बंगाल में इसकी शुरुआत हुई है, देश का पहला फायर पार्क कर्नाटक में, या देश का पहला जेंडर पार्क केरल में। आपको बताना है कि इनमें से गलत ऑप्शन कौन सा है। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 में भारत कौन से स्थान पर है? तो हाल ही में डेमोक्रेसी इंडेक्स 2020 की सूची जारी की गई है। आपको बताना है कि इसमें हमारा देश भारत कौन से स्थान पर है। तो ये है आज के टेस्ट के दोनों क्वेश्चन जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। साथ ही वे सभी जो आज चैनल पर नए हैं उन्हें वीडियो अच्छा लगे, उपयोगी लगे तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें। साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं जिससे कि आने वाले वीडियो की तुरंत जानकारी आपको मिल सके। थैंक यू. जय हिंद, जय भारत।